आज का टॉपिक है DUBAI UAE गवर्नमेंट की तरफ से एक अच्छी update single name passport entry पे। पर इससे पहले आप मेरे लास्ट वीडियो नहीं देखे हैं जिसमें मैंने आपको बताया है VISIT VISA EXTENSION UPDATE। अगर आप वो नहीं देखे हैं तो यहाँ आई बटन आ रही होगी, आप यहाँ से देख सकते हैं और मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। अब चलते हैं टॉपिक की तरफ। दिसंबर में अपडेट आई थी कि इंडियन हो या पाकिस्तानी हो, कोई भी कंट्री के लोग जिनके पासपोर्ट में सिंगल नेम है वो इंटर नहीं कर सकते थे यूएई। उसे वीज़ा ही इशू नहीं हो रही थी। ये आपके होम कंट्री में ही फ्लाई करने से रोक दिया जा रहा था। ये सब के लिए था, चाहे वो विज़िट TOURIST VISA के पर्पज़ से हो या WORK VISA के पर्पज़ से, सभी को रोका जा रहा था और अभी भी रोका जा रहा है। पर यूएई गवर्नमेंट ने एक चीज़ को कहा है, अगर आपके पासपोर्ट के बैक या सेकंड पेज में रिलेशन नेम में किसी का भी नाम मेंशन है, जैसे आपके फादर का नाम या फिर आपके वाइफ का नाम, किसी का भी नाम इन दोनों में से हो तो आपको ट्रैवल करने से नहीं रोका जाएगा। आप एलिजिबल हैं ट्रैवल करने के लिए। बहुत से लोग का क्वेरी है और बहुत लोग Instagram में मैसेज कर रहे हैं कि हम लोग का नाम आधार कार्ड और पासपोर्ट में थोड़ा मिसमैच है या डेट ऑफ बर्थ मिसमैच है और अगर ये ठीक कराने जाएंगे तो वक्त लग जाएगा। देखिए, आप एक काम कर सकते हैं, आप अपने पासपोर्ट में अगर रिलेशन नहीं है मेंशन तो आप सिर्फ उसे ही अपडेट करवा सकते हैं और आप इजीली यूएई जा सकते हैं। आपका सिंगल नेम है पासपोर्ट में और आपको जल्दी जाना है तो आप रिलेशन अपडेट करवा लीजिए। ये थी आज की इन्फॉर्मेशन। होप आप सबको इन्फॉर्मेटिव लगी हो। अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।